मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने बुधवार यानी 31 जनवरी को गिरफ्तार कर लिया और इससे पहले हेमंत सोरेन ने राजभवन जाकर राज्यपाल को अपना इस्तीफा भी सीएम पद के लिए सौंप दिया और अब हेमंत सोरेन को एक दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ चंपई सोरेन को विधायक दल का नेता चुन लिया गया है और अभी तक की खबर यह है कि चंपई सोरेन झारखंड के अगले मुख्यमंत्री होंगे। अब आइए जान लेते हैं कि कौन है चंपई सोरेन। चंपई सोरेन सरायकेला विधानसभा सीट से झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी के मौजूदा विधायक हैं। वो सरायकेला खरसावां जिले स्थित जिलिंग गोडा गांव से ताल्लुक रखते हैं। चंपई सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा के उपाध्यक्ष हैं और मौजूदा वक्त में झारखंड सरकार में ट्रांसपोर्ट मंत्रालय भी उनके जिम्मे था। चंपई सोरेन के पिता सिमल सोरेन आदिवासी किसान थे। चंपई सोरेन ने 10वीं क्लास तक सरकारी स्कूल से पढ़ाई लिखाई की हुई है। उनकी शादी कम उम्र में कर दी गई और शादी के बाद चंपई के चार बेटे और तीन बेटियां हुई। चंपई सोरेन शिबू सोरेन के साथ बिहार से अलग झारखंड राज्य के आंदोलन में भी उतरे। चंपई सोरेन को झारखंड टाइगर के नाम से भी जाना जाता है। चंपई कोल्हान इलाके के ऐसे नेता हैं जो शिबू सोरेन के सबसे विश्वस्त हैं। चंपई सोरेन ने सरायकेला सीट से उपचुनाव में निर्दलीय विधायक बनकर अपने राजनीतिक सफर की शुरुआत की थी और इसके बाद उन्होंने झारखंड मुक्ति मोर्चा की सदस्यता भी ली थी। बीजेपी की सरकार में भी वो मंत्री रह चुके हैं। चंपई सोरेन 11 सितंबर 2010 से 18 जनवरी 2013 तक बीजेपी सरकार में मंत्री रहे। अभी तक की जानकारी ये है कि हो सकता है कि अगर सियासी घटनाक्रम बहुत ज़्यादा नहीं बदलते तो चंपई सोरेन ही झारखंड में सीएम का चेहरा हों हेमंत सोरेन के बाद।